आज हम एक विशेश बात पर चर्चा करेंगे और उसके साथ फिर मेडिटेशन करेंगे और विशेश बात ये है कि जब हम सवेरे सोकर उठें तो हमें मुस्कुराते हुए हम बार बार रेपीट करते हैं कि हमने सबसे पहला कार्य मुस्कुराने का करना है बाबा को परमात्मा को मुस्कुरा के गुड मॉनिंग कहना है और जैसे ही आप मुस्कुराएं उन्हें गुड मॉनिंग बोलें अपने हाथ में एक ग्लास पानी लीजिएगा जरूर लेना, एक ग्लास पानी, एक लीटर लेना चाहें, very good लेकिन एक ग्लास पानी जरूर लेना है, लेकर बोलना है बड़े प्रेम से, फीलिंग के साथ, मैं मास्टर सर्व शक्ति मान हूं पानी को देखना और 21 बार कहना कि मैं मास्टर सर्व शक्ति मान हूँ, बार बार रिपीट करना और फील करना कि मैं मास्टर सर्व शक्ति मान हूँ, जैसे आप ये रिपीट करते जाएंगे, आपने देखना है कि जैसे एक खाली कमरा होता है ना, खाली रूम के अंदर एक बल्ब रोशन हो, वैसे ही इस देहे रूपी कमरे के अंदर आत्मा रूपी बल्ब चमक रहा है और मैं कहता हूँ, मैं मास्टर सर्व शक्तिमान हूँ, तो बल्ब का प्रकाश बढ़ता ही जाता है मैं मास्टर सर्व शक्तिमान हूँ, बल्ब का प्रकाश बढ़ता ही जाता है 21 बार कहना है और उसके बाद एक संकल्प कोई भी करना है, जो हम अपने जीवन में होते देखना चाहते है मान लीजिए किसी को बहुत गुसा आता है, मैं शान स्वरूप हूँ, बहुत व्यर्थ चलता है या काम के विचार आते हैं, मैं परम पवित्र हूँ, सफलता चाहिए, मैं सफलता मूरत हूँ शरीर में कोई रोग है, मैं आरोग्यवान हूँ, पढ़ाई में मन नहीं लगता, मैं बुद्धीमान हूँ इस तरह से 21 बार कहकर ये बोलिए, कमाल के परिणाम होते हैं कमाल के, इसे हमने खुद आजमाया है, और आजमाते रहते भी हैं और काफी भेनो भाईयों पे एक्सपेरिमेंट किया है, इसका परिणाम बहुत सुन्दर है तो हमने इसे करना है, भोलना नहीं है, बहुत आसान है, करेंगे तो हम समझते हैं, 7 डेज में वो हर चीज आपको होती दिखाई देगी जिस चीज के लिए बहुत मैनत करते हैं, फिर भी हमें सफलता नहीं मिलते हैं अगर हम इतना भी कारिया नहीं कर सकते हैं, तो फिर हमें कोई हक नहीं है बार-बार ये कहने का, कि मेरा सर क्यो भारी रहता है, मैं क्यो इतना परिशान रहता हूं मेरे काम क्यों नहीं बनती मुझे इतने विगन क्यों पढ़ते है मुझे डिप्रेशन हो रहा है कोई हपनी है इत्तु सा काम करना है बस सवेरे और जब भी आप पानी पिएंगे दिन में जब भी पानी पिएंगे पानी को देखकर तीन बार कहना है मैं मास्टर सर्व शक्तिमान हूँ यही कहना है मैं मास्टर सर्व शक्तिमान हूँ तीन बार दिल से के मैं यह हूँ क्योंकि मैं सर्व शक्तिमान की संतान हूँ मुझे स्वीकार कराना है यह खुद को कि मैं मास्टर सर्व शक्तिमान हूँ तीन बार बोला और फिर वही थौट क्रियेट करना है जो हम चाहते हैं जीवन में क्या सफलता तो मैं सफलता का सितारा हूँ एक बार बस तीन बार ये साथ में एक बार वो मिला दिया पानी में पी लिया पानी में मेमरी पावर होती है ये बात आप जानते हैं पानी हमारे थौट को कैच कर लेता है और फिर हमारे अंदर वो पानी जाता है हमारे थौट आटोमेटिक वो चलने लगते हैं तो ये अभ्यास हमने अवश्य ही करना है तो चलिए अभी हम मेडिटेशन करेंगे कम से कम मिनिट तो अपनी जगा पर बिल्कुल सीधे होकर बैठ जाए अब जहां भी हैं बिल्कुल रिलाक्स मुद्रा में बैठिए ठीक है चोलिए बैठ एक गहरी श्वांस के साथ शुरू करें लेकिन श्वांसे नॉर्मल रखेंगे कहीं प्रश्र ना हो अपने कांधे बिल्कुल ढीले छोड़ दें कहीं कोई अकड़न जकड़न ना हो सर से पाउं तक शरीर को बिल्कुल हलका छोड़ें कुछ पकड़के नहीं रखना है और धीरे से स्वैम को देखने का अभ्यास करें अपने आप से प्रश्र करें कौन हूँ मैं क्या मैं ये शरीर हूँ नहीं इस शरीर को चलाने वाली मैं एक शक्ती हूँ मैं एक रूह हूँ, आत्मा हूँ, प्रकाश हूँ, सोल हूँ मैं पॉइंट ओफ एनरजी हूँ और स्वैम को देखे जहां तिलक लगाते हैं वहां चमक रहा है एक बहुत संदर सितारा अ टाइनी पॉइंट ओफ लाइट एक को ही नूर का हीरा ये मैं आत्मा हूँ देखें स्वैम से बहुत शीतल सुगंदित प्रकाश निकल रहा है ये प्रकाश मेरे मस्तिष्क में समाता हुआ मेरी पूरी बॉडी में फैल रहा है मैं प्रत्यक्षण हलका और हलका हो रहा हूँ अब देखें मेरे सर के उपर सर्व शक्तिमान पवित्रता के सागर शिव बाबा पवित्रता का फाउंटेन उतार रहे है अनुभाव करें उसकी शीतलता को फील करें ये ठंडी ठंडी से किरणे मेरे उपर बरस रही है मैं धीरे धीरे बहुत खलका हो रहा हूँ मेरे प्यारे परंपिता हम सब आत्माओं के बाबा शिव पिता से ये शीतल किरने मेरे अंतरमन में समाकर चारो और फैल रही है जैसे टंकी भर जाए तो उससे पानी अपने आप ओवर्फ्लो होता है वैसे परंपिता परमात्मा की शक्तिया मुझ में समाकर चाहूं ओर फैल रही है मेरे अंतरमन से शांती प्रेम और सुक सर्व आत्माओं को प्राप्थ हो रहा है मुस्कुराएं और कहें स्वेम से मैं हरशित मुख हो अती प्रसन हूँ मैं बहुत सुखी हूँ अभी देखेंगे आपके सामने पानी रखा है और आपके मस्तक यहां से सर्व शक्तियों का फाउंटेन निकल कर पानी में जाने लगता है और पानी के कण कण में मिलके उसे शक्ति शाली उसे दवा बना रहा है उसे अमृत बना रहा है और मन ही मन मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं मैं मास्टर सर्व शक्ति मान हूं और अंत्य क्याता हूं मैं बहुत सुखी हूं मैं चिन्ता मुक्त हूं प्रसन्न चित्त हूं उस पानी को पी लेता हूं ओम्सान्टि